सब्सक्राइब जी आज आगी थार दो बुक करांगे रिव्यू ते मेरे नादन नवदीब मेरा कजन कर दें जी शुरू तो सब तो पहला दस्कू के दे पर की कुछ यह नमी थार है जिन्नों 2020 करके क्योंकि यह 2020 दे वेच लॉंच वही सगी है तो इस दे विच बिल्कुल इपराणी थार राड़ो सारे चेंजिस आ गया तुसी फ्रेंट तो चेक कर सकते हो बंपर चेंज पूरा अग्यों मैं लुक दी गाल कर रहा है ता पुराणी आड़ी नाड़ो काफी ज़्यादा एंहांस है बस एक सब्सक्राणी नहीं चीज दी बदिया लाग दी हो फ्रंट ग्रेल बट ओधी भी उन ऑप्शन आगी है तुसी रैंगलर वाली पास आगे दियों जदा तुसी फिन देख साकते हो इते तक का जंदे है तो उनना लुक हो रहे दिन हैंस हो जंदी है ते हेड लाइटां दी का बाट अहाँ जड़े है यह फैंसी लगाई हो यह ए अटम है इंजन तुसी देख साकते हो हो है ए 2.2 डीजल इंजन है जड़ा एक सथी होर्स पावर प्रेडिस करदा है तो आइस दा अच्छ तर्बो आजन दा है एकके देबिच जड़ी हो वूल वाली थे हुंदी है इस जड़ी डीजल वाली वाली यह देविच नहीं दी तुसी परसनली आप लगवानी हो वे तर्डैम पे नू कर साकते हो बट इवन लोड नहीं है फिर भी बहुत ज़्यादा है जादा बॉनट भी बॉनट काफी है तुरी लोही दी मोटी जादर ही है तो इद्दली साइड क मोडल अवेलेबल है जड़ा एलक्स मोडल है देवेचे ठारा इंच दे रिम मंदे है औरिजिनल महिंदरा थार दी तुसी देख साकते हूं ब्रेंडिंग दी होई होई है थे साइज है 255 पैंट आर ठारा देखी साकते हूं बग्की दूसी लुक वाइस यह बहुत ज्याद देख साइज है तो इदर भी 4x4 दी ब्रेंडिंग होई है पूरी सिंगल इस दे विच कव देख साकते हैं एक की कर बांदी है एंड वही कंटीनू हों दी है अग्य तक जो इदे नाड मैच कर दी है तो तुसी देख साकते हूं इत्थे भी थार दी ब्रेंडिंग होई है थ इत्वड़ा रिवर्स एह था वड़ा है तो बड़ा है जैनी है और ता नू बल्ला हुए देख रहा होना है जड़े आ वाली यह चीज दा लेडी ता न जगाके भी देखा देने है तो पिछे भी उही सेम साइज दा टायर मेल दा है जह तुसी दूसरीयों मॉडल लगों क पहले जने की कारदेया पहला इनू बांद गार देंदे बाद चेनू फिर शीशा टूटें दे चांसेज वाज्या देजनाल सो यह थोड़ी प्रकॉशन लान यह था डवल स्प्रेंग देख लेन लगा यह उपन करन दिल तो इदे विच फाग हो आन न दीदे आ है यह हीट इतना है कुछ बांधन दाया एक रियर सबसे देख साख देऊ है कि युदा नहीं है थोड़ी आप रोड़िग ले जाने युद ड़ी तोल के तैक कुछ आथी टूल के टाय एक ए रिस अनू थोड़ी डिस्डवांच ए लगई के तुस्हीं 15 राख रेया गडी ते खर्च रह पिछे लाइट अजान्दी है ब्रेक लाइट है तो बांद थोड़ी केरफुल त्रीके ना करनी बांदी है क्योंकि पहला शीशा क्लोज करना पेंदा है उस तो बाद अहां बांद होंदी है नहीं तो शीशा टुटतन दे चांस रहेंदी है तो दूसरे नमबरते में काल कर र होंदा है तो पहला तो तुसी एद्धर लिशाइट लुक चैक कर लो एक होड़ी डिसडवांटेज है कि अस दा लॉक बार है बट होन आफ्टर मार्केट है आगया है कि अन्दू चांपी देनाड ही खोलना पेंदा है तो बांदू यह अंदरों नाइन्टी दे वेच यह अन्दरों दे लुक चेक करा देना है थी पूरी पहला था यह देख साकते हूं पैद राखके चड़नों यह काफी वधिया क्वाल्टी दे यह बट है यह प्लास्टिक दे जो इस क्वाल्टी दे बने होई है थोड़े सॉलिड बिल्ट है जैस दे डोर भी उतार नहीं तो अच्छी ओपी उतार साकते हूं कोई ओक्खा काम नहीं है दोर अधे कंप्लीटली ओपन हो जन्दे है रहा हिंजीज देती है उत्था थी खोल लो तुसी बास इत्था जी खोलो ते डोर उत्तर जन्दे है इस दे जत्था मजी ता ड्योप्शन होगी तसी यह उतार के चला बाकि तुण होने रियर स्पेस ऐसी दखाने है तो पिछे जान देला ही सीट नू एथे लगया हुआ है क्लीवर उनू पूल करना बेंदा है तो सीट तो अड़ी अग्य आ जान दी है सो एक बटन दिना आली पूरी अग्य तक हो जान दी है तो तो अनो रियर काम्रा को इस सब्सक्राइब करें तकरीबन वेरी हाइट है कि पांज नौ ते छे फुट वाड़ा बंदा वीज अगए बैठेगा काफी तुसी स्पेस देख साख दें पिछे काफी स्पेस गड़ी जाएगा दो जने रामनाड बैठ साखते हैं बाकी पिछे कोई साध्य को आरम रेस्ट व तक बदी आएए तात मांट तो कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है एक राउंड शिस्टी तुस थाउसेड़न दी डिफर्कंदावा जनन ने कि तुसिं अर शिकोमेंटब करांगे कि तो साथ मॉडली लबो क्योंकि विच्छ आ हूब एग ड़ाए नहीं है धिग्स काफी स अब यह थे स्पीकर लगे होए है यह ग्रेब रेल लगी है यह पढ़न देल ही जे ओफ रोडिंग कर देयों इसी देल भी काफी सुने है तुसी देख साकते हो इनुँ इद्धा पकरके अड़ अद्धा करके क्लोज होए है अंदरों इंटीर दी पहला कल करां डैशबोर दी बिल्ड को वाल्टी दी ता प्राणी आड़ी नाड़ों मच बेटर है इन्नी महिंद्रा पहला क्वाल्टी नहीं दिती हो नाने इवन की स्कॉर्पियो वी अंदिया हो दे विच भी इन्नी वदिया क्वाल्टी नहीं सेखी जिनिए देवेच आ रही है डैशबोर वरूफदा मतलब है तुसी पाणी डोल दो जिद्धा मर जी युकते जा डबोलो यह वाटर रिजिस्ट एदा तुसी मालो एदा टॉप खुल लेया हुए यह तो आटे को सॉफ्ट आप गड़्डी है उदे विच मी पह गया कुछ ते उन्ना कहें चल जाएगा जिदा गि पाणी फाइबर दी फिनिश जी दिती हो यह एदी हुते है बट इदर स्पेस थोड़ी खाटा है नाम अतर रही है वस डॉकुमेंट यह सागदे विच देख सागदे हो इदर थोड़ी इन अनू स्पेस बदादेनी चाहिए इसी बट एक वेनिफेट है कि तुसी इनू लो आजन्दे है एदे आफ्र मार्केट स्टेरिंग कंट्रोल नहीं लगने क्योंकि यह एदे अंदर ही इन बिल्ट है स्टेरिंगी पूरा चेंज करना पहनता है तो प्लेयर दे नाल पूरा कनेक्टेट है पूरा टैक सब्सक्तर में दा प्लेयर दी कालकर यह था ब्लीटूथ अचरों में दा बिल्टूथि आफ्री कर दिल्ट है मैं दी नहीं जान दी द्ख़ागाई थी नाल में यह एदेग नौर म सब्सक्तर पाइब हो गरी आए और बिल्टूथा साइन चल जाना जाना ज्था इदर इंजन टैम तेंप्रेच्य जशन दै रहा तो गर्डी हो दा क कर दो दिफरेंस हो जन्दा है तो एद रहा गड़ी दी एद आवाली प्जिशनिंग दास देंदा है किस एंगल ते टी यह गड़ी जेता है ओफ्रेट कर रहे हैं तो कस्टम देवेचे अपा इनू कस्टमाइज भी कार सागदे है सारा कुछ है तो परसुनल ही अपा सेट कार सागदे हैं वील इनमेंट तो सी सारी फीचर देख सागदे हूं कहार इनने तवन मैं डिटेल देवेचे नहीं जाओंगा अगेधि इन गल करें ता Android Auto System वह वह वी मिरको थ होण iPhone भी यूज नहीं होना Apple CarPlay आ जांदा है वह तो था नू पता ही होवेगा तो कार प्लेटी है बाद ही सोना प्लेटी है यह जिनने भीच फीचर दिते है मैं चनल नहीं आने हो देगँ हो देख साके नहीं आर पर देख है यह आपकल लोगेशन औरह सरस्ट जोड़र करने कारा है किया थिस कि और न छलोывать C कोई मतलब हवा काट नहीं है डाना दी अडवेंचर कनेक्ट थे विच यह दा में नहीं आप नहीं पता सो इतना लग लग फीचर है तुसी देख साकते हूँ आ थोड़ा मेरे सामना एर दी कोहल्टी दा लग रहा है एंड बैक कर देया है बाकी हुन तुसी थले आ जूँगे ता देखूंगे इथे तुब डेसी दे कंट्रोल हो गया टेंप्रेचर दा हो गया ता डेफैंदी स्पीड हो गई ते दो यूस्पी हो गई एक कोक्स हो गई ट्वैलबोल्ट दा चार्जिंग सॉक्ट वीक है गा है हाईजर्ट दाइड तो आउन होगी है तो इन्हों इत्द ही प्रेस करना है ओफ जान दिया सीट बैड वार निंग इस तो आउफ जान दिया बाकी हुन गेर दी गाल करिए देविच सिक्स्पीड मैनुवल गेर बॉक्स है आटोमेटिक वीक अवेलेबल है तो आ एदा है ग इत्रों जिड़ा मर्जी तुसी गेर पाओ ते थे ख्लाच जट वा देख लो चट देता है मैं कोई गड़ी नी मूब कर रही जड़ा मर्जी चाहे फर्स्ट पालो थर्ड पालो किते नी जाएगी गड़ी पूरी स्टक का गड़ी है ते पिछे रूमेना करदमांगे ता ए सब्सक्राइब कर देता है और थे साइन आजेगा देखो तटा 4x4 तहाइद आ गया ते हुड मैस वले हुड नीट्रल देविच कर देता है अंगेज और देखो थे लिखे आजेगा 4WD लो तो सारी डिस्प्ले दस देंदा है डिजिटल मीटर रहे तक वीचे ते साइड आ और एक डिटल मीटर बहुंद पलदे देखो देखोड़ने है तो थे फिचर वाइज बहुत ही डिखना है पुरानी ही ते देवर्च कर तना आ फाल को पहले नमों इंजिन द्रे चाल कर दिना को ज्यादा है मैं परसूनली चाल एज नम इसमा तो छा पर्लिक करीण लागता नहीं यह वाली गड़ी चला के कोई फील ही नहीं हुंदा कि तुसी एक SUV गड़ी चला रहे हो वी जड़ी प्योर ओफ रोड दी बनी है तो इन ना जादा रिफाइंड इंजन इस गड़ी दा हैगा यह ते दूसर नंबर ते काल करा है एदे विच इड़ी सुस्पें तो उसी 80 स्पीड दे वीच चला रहे हो ना तो अन्हों गड़ी लगेगा बे आउट अफ कंट्रोल हो रही है जंप मार रही है क्योंकि एक ता छोटे टैर हो दे बहुत होंदे सिके फिर लोग उन्हों वड़ी टैर पुहांदे सी ओफ रोड़ी लई वड़ी टैर होंड कर स्टेरिंग फीड़बैक भी एदा बहुत अच्छा है इदर मेरर आजनदा है इसनों की खोल सब्सक्राइब थोड़ा मुश्किल काम है बट खुल जांदे है टाइम इनू काफी लगदा है जदा सौफ्ट आप दा करीम तो तकरीम तो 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 फंदरा इसनों काफी कि पिच्छों भी तो उसी चाथ देख सकते हूं अधे रोल बार भी लगगे हुए है क्योंकि चाथ ते दी प्लास्टिक दी है तो इसकार के जे बाई चांस ओफ रोड़िंग ते कोई रापना गरे गड़ी पलत जांदी है तो तो अधे रोल बार लगगे हुए है तो इस अधे पारे सोच सागे हूं बट इस तुसी एही कटी लेके ट्रिप लगाने है या फैमली कार्म को यूज करनी है कर सागती हूं बट लगेज नहीं आए गा ता अधा यह ता नो बेला दासदने है लगेज दी बिलकुल स्पेस है निकी लगेज देली अधे इस दा मैट भी गड़ियो देली अधे बट लगेज दी अधे अधे नहीं दी अधे बट लागे वीडियो बढ़ा के दखावागे जदो दूसा ए साथे नौंधी गड़ी है जो तो साथे अपने वाड़ी आजे वेगी उसनों पूरा तियार करावागे अधे बिलकुल अलागे वीडियो तो अनुझ दखावागे विशजी ग्रेल दा हैड़ लाइट्स दा स्पीकर्स दा ओडियो सिस्टम पूरा उस देविच असी चेंज गरागे तो अनुझ सारा वदेविच दखावागे तो एक वारी ड्राइविंग दा भी एक्स्पीडियन सतादे ना शेर कर देने हैं एं इस तो जिन ही तुसी एक्सलेट करी जाओंगे ता उनना उनना एह टॉल के दा वदी जाएगा पावर भी पूरी पूरी दसेगा बिल्कुली रिफाइंड एंजन है कोई अन्वांटेड एंजन दी अवाज यां कोई भी साउंड रेटलिंग दी कोई वाज निया थाज नि नहीं तो आप प्राणियां गडियाज गेर किता वाइप्रेट करते हों ते सिगे तान पुछ नहीं है गेर शिफ्ट बड़े वदी आरामना हो रहे हैं माइलेज दिकाल कर यह ता ओफ रोड अजनी किती है अपा ता साथे 12-13 माइलेज शो कर रही सेगी तगरीबन इनू 300 क चला चुके हैं ते काफी खेच के चलाईया थोड़ी बहुत अफ रोड भी गीती है ताम इसने 12 माइलेज दिती है अजे यह 2.2 लीटर दा डीजल इंजन है ते जैसनों हाईवे ते सी चलावां के सेज में गेर देवेच शेमा तब ऐसे हाई तक रसी नहीं लगा के नहीं तेसनों जित्तो कर लगदा है तेरा चौदा दी है अबरेज दे देगी कटी बड़े राम राल तो माइलेज वाइस भी काफी बदी है एंड स्टेडिंग दी काल करिए तना तेल्थ स्टेडिंग है उपर थले हो जानता है उपर थले हो जानता है तो यह जद्धा मर्जिस फारेज अपने सामने एजरेस्ट करसाकते हूं अब बंदे अप्ग्रेड करवा ही लेंड के क्योंकि ठीक है मतलब ओके डीसेंट जे ही साउंड है इस इन्नी वदी आउडियो क्वालिटी नहीं है कि अब बंदाबाद देविच लेकर लगवा ही लेंदा है फिर इस देविच एड़ी गाली है बाकी तुसी पावर गड़ी जल्दी चेक कर साइथ पिक अप देख सकते हो गड़ी गेड़ आउन करो ता पिक अप स्पीड देख साथ बहुत जल्दी फट दिया गड़ी एक सुती होर्स पावर है अग ब्रेकिंग भी गड़ी दी काफी वदी आया पहला नाडव ब्रेकिंग बहुत इंप्रूब होई पहला ब्रेकिंग पावर इनी वदिया निसी हुंदी होन काफी जनिक एक तरह ना पूरी दिश्टा तुसी कह सकते हैं कि नॉर्मल कार ही है इसनों तुसी जीप हैगी तै ओफ रोडिंग वासते ही है पर तुसी इसनों ऐसे का फीलिंग कारवाली ही है इस दे वेच पूरी तुसी कोई कहलो है है या कोई लगजरी कार चला रहे हैं मतलब प्रॉपर कर ते तरह भी यूज़ कर सकते हैं ते ओफ रोडिंग ता बखी है इस दे वीच है ओ तक स्ट्रीम लेवल दी इस दी हैगी है उस दे लिए तो आनू ऑफ रोडिंग ता एक अलाग वीडियो बना क आज साथे को हम टाइम इनना है नहींगा असी थोड़े जरूरी काम भी जड़ा है ते बाकी दूसी यह दी राइड क्वालिटी हुन चेक करी रहे है वीडियो दे बेच के होज यह है एसी टी राइड है बेसी कलिए है ते आहोरन भी है सोंड़ो पहले इस दे बेच होरन ल विजिबिल्टी काफी वज्जान दी है एंड मैं तो नुकोंगा की चलानी बहुत ही इसी है वाली कोई दे दिख वाली गाली है क्योंकि बड़े अदर भी हम दे शीशे भी बड़े है फ्रांट ते विजिबिल्टी भी पूरी है तो बोनट पूरा दिस्दा समने जजमेंट जानी के जह किसी ने मालों छोटी गड़ी चलाई है जो कोई अल्ट वगारा या कोई स्विफ्ट वगारा चोटी चलाना तो एक दम ही इस दे उत्ते आंदा है ति उसनों कोई अखा नहीं लगगेगा बस एक दो किलमेटर चला के उसनों पूरी जजमेंट हो जा ते पूरी उसी लेवल दे यह भी हाइट आएगी ऐसी तनों इस तरह नहीं लगगेगा बे कोई तुसी छोटी गड़ी जे बैठें हो हाला कि जदकी होना दे नाड़ों हे लंबाई चोड़ाई दे वेच गड़ी छोटी ही है बट हाइट वाइस हो गया ते पूरी उना दे वीडियो लेके आंदेरहांगे एगला वीडियो बाकी देख लेख थे आफ रोडंड दा भी लेके आमागे बाकी एक जो दुसरी थारवी अपनी आचेगी उस देख ते खुस्टुमाइज क्रावांगे साब कुछ कुस्टुमाइज हो लोडंगे ओडियो करांगे लाइट